हेलो एवरीवन, आप लोग के स्वागत है Usha Home Kitchen में। आज की recipe है आलू और गोभी की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। फ्रेंड्स, आलू गोभी की सब्जी तो आप बहुत बहुत बार ही खाई होगी। आप लोग एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइए, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन में गोभी को बॉईल कर लेंगे। हमने गोभी को पहले से ही तोड़कर धो लिए थे। अब इसमें डाल देंगे। इसी के साथ इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से गोभी नरम हो जाती है और इसमें के जो कीड़े हो होते हैं वो निकल जाते हैं, नहीं तो मर जाते हैं। तो देखिए इसमें एक बॉयल आ चुके हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे छान लेंगे और ठंडा होने देंगे। तब तक इधर हमने कढ़ाई में तेल को अच्छे से गरम कर ली हूँ और बॉयल हुए गोभी को डाल दूँगी और इसे फ्राई कर लूँगी। इसे हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसमें इसमें अच्छा सा कलर ना आ जाए। इसे ढकते हुए फ्राई करेंगे, नहीं तो इसमें के जो तेल के छींटे होते हैं बहुत तेज़ी के साथ उड़ते हैं, तो इसीलिए इसे हम ढकते हुए फ्राई करेंगे। तो देखिए हमने गोभी को अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। देखिए कितने अच्छे से कलर आ गया है। अब इसे हम निकाल ले रही हूँ। सेम कढ़ाई में आलू को भी डालकर फ्राई कर लेंगे और इसे डालकर चला लेंगे। इसे फ्राई होने दे रहे हैं तब तक इसका मसाला रेडी कर लेती हूँ। तो देखिए हमने एक मिक्सर जार में एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर लेंगे। आप धनिया पाउडर और जीरा पाउडर साबुत भी ले सकते हैं। हाफ टी स्पून गोल मिर्च डाले हैं और इसमें दो इंच अदरक का टुकड़ा, आठ नौ लहसुन की कलियाँ और दो तीन हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ के प्याज को स्लाइसेस कट करके डाल दूँगी और थोड़ा सा पानी डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए कितने बढ़िया पेस्ट बन चुका है। मेरा आलू भी अच्छे से भून चुका है। देखिए कितना अच्छा सा कलर इसमें आ गया है। अब इसे निकाल ले रही हूँ और सेम कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाले हैं और इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। एक दालचीनी का टुकड़ा, दो इलायची, एक तेज़पत्ता, एक जावित्री, थोड़ी सी साबुत जीरा और इसे तेल में चला लेंगे ताकि इसका फ्लेवर तेल में अच्छे से आ जाए। इसमें हाफ टी स्पून हींग ऐड करेंगे। हींग ऑप्शनल है, इसे ज़रूर डालिए। और दो प्याज को हमने स्लाइसेस कट कर लिए हैं और इसे भी डालकर खड़े मसाले के साथ भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे कलर चेंज होने तक अच्छे से भून लेंगे।
तो देखिए इसमें इसका कलर चेंज होने लगा है। इसे थोड़ी देर और भुनेंगे ताकि ये ब्राउन कलर हो जाए। तो देखिए इसमें ब्राउन सा कलर आ गया है, आप लोग देख सकती है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम आंच पर ही हम डालेंगे, नहीं तो हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर जल सकते हैं तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और इसी के साथ जो हमने मसाले बनाए थे उसे भी डाल देंगे और इसे चला लेंगे। चलाने के बाद जो मिक्सर जार में मसाले लगे हैं उसमें थोड़ा पानी डालेंगे और इसे भी मसाले में डाल देंगे और इसे दो मिनट तक भूनेंगे। दो मिनट भूनने के बाद इसे हम ढक देंगे। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं। अब इसमें से मसाले से तेल रिलीज हो रहे हैं। अब इसमें टमाटर ऐड करेंगे। इसी के साथ इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने से टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाते हैं। और इसे मिक्स करते हुए चला लेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। इसे ढकते हुए भुनेंगे। तो देखिए मसाले कितने अच्छे से भून चुके हैं। और इसे एक बार और चला ले रही हूँ। इसमें कितना अच्छा सा कलर आ गया है। मसाले मेरे अच्छे से भून चुके हैं। मसाले रेडी है। अब इसमें ऐड करेंगे भुने हुए फ्राई किए गए आलू। इसी के साथ फूल गोभी भी ऐड कर देंगे और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पे इसे हम दो मिनट भुनेंगे। सभी चीज़ अच्छे से भून चुके हैं, मगर हम दो मिनट हाई फ्लेम पे भुनेंगे ताकि इस सारे मसाले का फ्लेवर फूल गोभी और आलू में अच्छे से अंदर तक चला जाए। तो देखिए हमने इसे हाई फ्लेम पे दो मिनट तक भून लिए हैं। देखिए कितने अच्छे से कलर आ गया है। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो हमने इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे। आप अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा, जैसा आप ग्रेवी रख सकते हैं। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और इसे पाँच मिनट के लिए लो मीडियम पर ढक देंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो गए हैं। देखिए सभी चीज़ कितने अच्छे से पक चुके हैं। इसका ग्रेवी आप लोग देख सकते हैं। देखिए कितने अच्छे ग्रेवी हुए हैं। अब इसमें हरी धनिया की पत्ती डालेंगे और इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। देखिए दो मिनट हो चुके हैं, मेरी गोभी और आलू की सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच शुद्ध घी। आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो इसे स्किप कर दीजिए और डालकर हल्का सा हिला देंगे। तो देखिए मेरी आलू गोभी की स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। आप इसका ग्रेवी देख सकते हैं। आप इसे चावल, पराठे और रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे एक प्लेट में सर्व कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरी आलू गोभी की स्वादिष्ट सब्ज़ी अगर आप लोग को ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।